हेलो प्यारे बच्चों आज हम आपके लेकर आये हैं तीन अक्षरों वाले शब्द जिनका हम यहाँ पर अभ्यास करेंगे तो प्यारे बच्चों मेरे साथ बोलिए फर्स्ट लाइन शुरू करेंगे हम सबसे पहले सेकिंड थर्ड यहाँ पर तीन लाइने हैं तो सबसे पहले हम फर्स्ट लाइन से यहाँ पर शुरू करेंगे रीड करना तो मेरे साथ बोलिए प्यारे बच्चों ए मैं ने अमन नेक्स्ट है चे मैं ने चे मณ cьischिह डे में ने डमन ने डमन ने डमन है PPT व्री यहाँ राद मैं डमन से डमन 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 से डमन पर लाद मन SAथ लाद मैं ने ने डमन । न रमन Next and second line के रे में गरम Next गे रे में गरम Next ने में गरम दे में नरम नेक्स दे रे में धरम धरम नेक्स शे रे में शरम थर्ड लाइन यहाँ पर है अब बे रे वहाँ ने बहें में नेक्सट बहाँ बहाँ पर है ने बहाँ बहाँ है ने बहाँ बहाँ नेक्स से है ने सहन सह है ने सहन सहन next बे दे ने बदन बदन next मे दे ने मदन मे अब इने हम एक बार और रुपीट करेंगे अब ठीक है फर्स्ट में है अमन चामन दमन नमन रमन सेकंड अब करम उसके बाद क्या लिखा है गरम नेक्स्ट है नरम नेक्स्ट क्या लिखा है धरम उससे नेक्स्ट है शरम नेक्स्ट थर्ड लाइन है अब बहन पहन सहन अब आप से मैं पूछूँगे कि आपको अभी शब्द बताना यहां से ठीक है तो आप मुझे बताओगे कनक कनकिन में से मुझे यह बताओ यह क्या लिखा हुआ है बहन बहन वेरी गुड़ अब बताओगे मुझे आप यह वाला शब बताओगे रीड करके यह क्या नरम वेरी गुड़ आप बताना यह वाला शब्द बताओगे क्या लिखा है रीड करो क्या लिखा है हाँ हाँ जोड़ो जोड़ो क्या है मैं आपको बताते है इस तरीके से बोलो रै मै क्या बन गया रमन वेरी गुड आप मुझे ये वाला शब्द बताओ ये वाला क्या रै रै अजी मै क्या बन गया क्या रै मैं क्या बन गया करम करम वेरी गुड़ो तो क्या रे बच्चो जैसे अभी हम सब ने यह यहाँ पर रीड किये है वैसे आप भी जल्दी से इने रीड कर ली जया ओन में इन में से ओ रमन की टर्म रहे गे रमन आप भी बेटा करो ये बताओ आप ये बताओगे क्या लिखा है बताओ नहीं पता ओके मैं बताती हुँ चलो आपको मैं बताती मेरे साथ बलो से, हे, न, सेहन, अब पता चला क्या है ये, सेहन, वेरी गुड, इसी तरीके से आपको, जो नहीं पता है, कोई बात नहीं, नहीं पता है, तो इन्हें क्या, अभी आपको लंग करने के लिए थोड़ी बोला है, अभी हम इने क्या करेंगे, रीड कर रहे हैं, हम तो सिर्फ यह वर्णू के अच्छे से पहचान कर रहे हैं, उसके बाद इने क्या करेंगे, हम नोट बुक में भी लिखेंगे, जिससे हमें ये पर्मानेंट और अच्छे से लर्न हो जाए, ओके प्यारे बच्चो, ओके, आप सभी ने देखा कि हमने कितन प्यारे बच्चो से भी ये रीड करवाया है, तो आप भी जल्दी से इने रीड कीजिए और अच्छे से इने लर्न कीजिए, ठैंग्यू प्यारे बच्चो